जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपका आपके YouTube channel Sarkari Job and Job पर। दोस्तों बात करते हैं आज एक नई भर्ती के बारे में जो सीजीएल की भर्ती है। इस भर्ती के बारे में अभ्यर्थी जानते होंगे किस प्रकार की भर्ती होती है और किस प्रकार से इसकी तैयारी करनी होती है। तो दोस्तों जान लेते हैं इसकी भर्ती के बारे में। इसमें सात हज़ार छः सौ तैंतीस पद आए हुए हैं जिनकी आवेदन आपके शुरू होने वाले हैं। तो दोस्तों आप अगर इस भर्ती का आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें आप अपना आवेदन कर सकते हैं। इसका इकतीस तारीख, इकतीस जनवरी तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। और इस भर्ती के बारे में जान लेते हैं इसमें कितने पद किस विभाग में रखे गए हैं, इसकी पूरी जानकारी कर लेते हैं। और दोस्तों अभी भी अगर हमारा चैनल किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी सभी भर्ती संबंधित हम जो भी नई भर्ती आती है उस भर्ती के बारे में आपको अपडेट करते रहते हैं, तो आप तक भर्ती के जानकारी आपको समय से अपडेट होती रहेगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें और आप भर्ती से अपडेट होते रहें। तो दोस्तों जान लेते हैं, सबसे पहले जान लेते हैं इस भर्ती के बारे में। सीजीएल की भर्ती है, किस प्रकार से होती है और किस विभाग में कितने पद हैं, इसकी पूरी जानकारी कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सीजीएल इक्कीस में सात हज़ार छः सौ पदों पर होगी जल्द भर्ती, यानी कि जो सीजीएल दो हज़ार इक्कीस से अभी जो उसके बाद जो भर्ती आने वाली है ये सात हज़ार छः सौ पदों पर होने वाली है। तो ये आपके पद आने वाले हैं, इसमें बात कर लेते हैं। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से combined graduate level CGL exam 2021 के तहत केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में कुल सात हज़ार छः सौ तैंतीस पदों पर भर्ती की जाएगी। यानी कि इसके जो विभाग हैं सात हज़ार छः सौ पद आपकी खाली हैं जिन पर इनकी भर्ती होने वाली। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, इसमें ओबीसी की आठ सौ तैंतीस व ईडब्ल्यूएस वर्ग की आठ सौ नवासी सीटें हैं। इस भर्ती के लिए अभिलेखों का सत्यापन रविवार से शुरू हो रहा है जो इकतीस जनवरी तक चलने वाला है। यानी कि सत्यापन आपका रविवार से शुरू होकर के इकतीस जनवरी तक आपका चलने वाला है। तो आप इस भर्ती में भाग लेना चाहते हैं तो आप इसको आवेदन कर सकते हैं। आगे इसके बारे में जान लेते हैं। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से combined graduate level CGL exam 2021 के तहत केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों, विभागों में कुल सात हज़ार छः सौ तैंतीस पदों पर भर्ती की जाएगी। इसमें, इसमें ओबीसी की आठ सौ तैंतीस व ईडब्ल्यूएस वर्ग की आठ सौ नवासी सीटें हैं। आयोग ने संभावित पदों का ब्यौरा उपलब्ध करा दिया गया है। इस भर्ती के लिए अभिलेखों का सत्यापन रविवार से शुरू हो रहा है और जो इकतीस जनवरी तक चलने वाला है। दोस्तों आपका रविवार से शुरू होकर के इकतीस जनवरी तक आपका सत्यापन चलने वाला है इसमें। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, इसमें central board of direct taxes में टैक्स असिस्टेंट के ग्यारह सौ अड़तीस व इंस्पेक्टर इनकम टैक्स के तीन सौ पचपन कुल चौदह सौ तिरानवे पदों पर भर्ती होगी। Central board of direct in indirector indirect taxes and custom में इंस्पेक्टर सीजीएल एवं सेंट्रल एक्साइज के आठ सौ निन्यानवे और इंस्पेक्टर के एक सौ पैंसठ, जबकि इंस्पेक्टर एग्जामिनर के 35 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। केंद्र सरकार की अकाउंट और ऑडिट सेवा में भी बड़ी संख्या में नियुक्ति होगी। यानी कि जो आपके जो भर्ती होने वाली है वो आपके इनकम टैक्स डायरेक्टर है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हैं और इनकम टैक्स ऑफिसर हैं और इनकम टैक्स इंस्पेक्टर एग्जामिनर, इन पदों पर ये आपकी भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों ये पद काफ़ी पद बड़े होते हैं, भर्ती अच्छी होती है, इसमें अधिकारी लेवल की भर्ती होती है। तो आप इस अगर भर्ती में भाग लेते हैं, अगर आप इसका एग्ज़ाम निकाल देते हैं तो आप अच्छे अधिकारी बन सकते हैं। तो दोस्तों आगे बात कर लेते हैं। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कार्यालय के अधीन ऑडिट अफसर के तीन सौ पचपन सॉरी तीन सौ पैंतीस पे अकाउंट ऑफिसर के एक सौ नब्बे इसमें पद रखे गए हैं। तो अच्छी इसमें अच्छी भर्ती है, अधिकारी लेवल की भर्ती, अच्छे पद दिए गए हैं। आगे बात कर लेते हैं डिफेंस अकाउंट्स में ऑडिट के नौ सौ नवासी पद हैं। अच्छा, इसमें डिफेंस के भी हैं, नौ सौ नवासी पद रखे गए हैं। आगे बात कर लेते हैं प्रयागराज कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जारी संभावित पदों में controller general office general of defence account में ऑडिट के ऑडिटर के नौ सौ नवासी पद हैं और सी सी जी सी ए जी में ऑडिट के पाँच सौ बीस हैं। और आगे बात कर लेते हैं डिविजनल अकाउंटेंट के एक सौ साठ, वे अकाउंटेंट के अकाउंटेंट के तीन सौ पच्चीस पद हैं। वही कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के अधीन अकाउंटेंट के तीन सौ चौवन पद हैं। भर्ती होगी, तीन सौ चौवन पदों पर भर्ती होने वाली है। गृह मंत्रालय के अधीन register registrar general of India कार्यालय में स्टेटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू के सात सौ अट्ठाईस पद भी शामिल है। तो दोस्तों ये बहुत बड़े पद हैं जिनकी भर्ती होने वाली है, अच्छे लेवल की भर्ती होने वाली है और यह भर्ती आपकी चल आपको देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो इसमें सी जी एल में भाग लेना तो आपको अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी और अच्छे तैयारी के साथ आपको इसमें एग्ज़ाम देना होगा, जिससे आप अगर आप एग्ज़ाम पार कर लेते हैं तो आप अधिकारी अच्छे अधिकारी के लेवल पर पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अभ्यर्थी हैं जो इसका वेट कर रहे थे, तो आपकी भर्ती आने वाली है, तो आप इसको आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों।